फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार पेड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं malai peda. और ये वाले जो हम पेड़े बनाने वाले हैं ना, इसे हम बिना घी के बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए ना तो आपको मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही चाशनी की। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में ना ये वाले पेड़े हैं जो बनकर तैयार हो जाते हैं और इसमें आपको kalaknd का भी टेस्ट मिलने वाला है और milk cake का भी। तो अभी आगे है जो दिवाली का त्यौहार आने वाला है, तो इस टाइम पे आप ये वाली रेसिपी है ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने में तो बहुत लाजवाब बनती है, बनाना इसको बिल्कुल आसान है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इस टेस्टी सी मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले लेना दूध। तो ये हमने इसके लिए दो कप लिया है, जो फुल फैट milk आता है वो। नाप के लिए आपने ना कोई भी घर का कप या कटोरी सेट कर लेना है, सारा नाप उसी से लेना है। और दूध को हम पहले ऐसे ही लगातार चलाते हुए ना चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। हल्का सा इसको गाढ़ा होने देंगे। आप चाहें तो गैस का फ्लेम हाई रख सकते हैं, बस इसको आपने चलाना नहीं छोड़ना। और चार से पाँच मिनट पकाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे हरी इलायची का पाउडर और इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें ना केसर के धागे भी डाल सकते हैं इसी टाइम पे। और अभी हम इसमें डालेंगे चीनी। तो ये मैंने आधा कप से थोड़ी सी एक से दो चम्मच कम जो चीनी ली है, आप चाहें तो आधा कप तक चीनी इसमें डाल सकते हैं। और चीनी डालने के बाद अब हमने ना इसको लगातार चलाते हुए पकाना है। तो हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये एक कप के करीब नहीं रह जाता। तो अभी हम इसको ना दूसरी साइड पे गैस पे रख देते हैं और इस साइड पे जो हम दूसरे इंग्रेडिएंट है वो तैयार कर लेते हैं और इसको भी बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो मैंने अभी दूध को दूसरी साइड पे रख दिया है और अभी हमने इसके लिए लिया है एक कप पनीर। घर पर बनाया हुआ पनीर है, आप मार्केट का पनीर भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमने ना पनीर को देखिए हाथों से बिल्कुल अच्छी तरह से मैश करना है। आप चाहें तो जो पोटैटो मैशर आता है ना उससे या चम्मच की हेल्प से भी इसको अच्छी तरह से मैश कर सकते हैं। ऐसे हाथों से हमने इसको मसलते जाना है। और इसको आपने ना जो मिक्सर जार वगैरह में नहीं पीसना, हमें फिर वो वाला टेक्सचर नहीं मिलेगा। तो हमें जो इसका टेक्सचर चाहिए ना उसके लिए आपको ऐसे ही इसको हाथों से अच्छी तरह से है जो जैसे हम आटा गूंदते हैं ना उसी तरह से इसको गूंदते हुए बिल्कुल सॉफ्ट करना पड़ेगा। तो ये देखिए जैसे जैसे हम पनीर को इस तरह से है जो थोड़ा सा मैश करते जा रहे हैं तो ये देखिए इसका टेक्सचर चेंज होता जा रहा है और बिल्कुल ही ये सॉफ्ट हो गया। तो इसी तरह से हमने देखिए ये पनीर वाला मिक्सचर तैयार कर लिया। इसको अभी हम एक साइड पे रख देते हैं और जो हमने दूध रखा हुआ था ना अभी हम उसको है जो देख लेते हैं। तो दूध ये देखिए पहले से है जो हल्का सा गाढ़ा होना शुरू हो गया। दो से चार मिनट अभी हम इसको और पकाएंगे और पहले से इसकी थोड़ी क्वांटिटी भी कम हो गई है। तो अभी हम इसमें ना इस टाइम पे डालेंगे तीन चम्मच दूध की मलाई। जैसे हम दूध को उबाल कर फ्रिज में रख देते हैं ना उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है। और ये वाली मलाई थोड़ी आपको जमी सी नज़र आ रही होगी क्योंकि मैं मलाई को हमेशा जो फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ जिससे ना इसमें स्मेल बिल्कुल नहीं आती। और आप इसमें जो दो से तीन दिन तक की मलाई यूज़ कर सकते हैं। अगर आप भी मिठाइयों में इस तरह से मलाई का यूज़ करते हैं ना तो आप उसको फ्रीज़र में स्टोर कर लीजिए लीजिएगा, उससे जो मलाई है ना काफ़ी दिनों तक बिल्कुल फ्रेश बनी रहती है।
तो अभी हमने देखिए मलाई को इसमें मिक्स कर दिया और साथ में अब हमने जो पनीर रखा हुआ था वो भी इसमें मिला देंगे। अब हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। पनीर डालने के बाद ना बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, तो आपने इसको चलाना नहीं छोड़ना। और इसी टाइम पे हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे milk powder. Milk powder optional है, लेकिन अगर आप इसमें डालते हैं तो इससे मिठाई का टेस्ट भी बढ़ जाता है और इसमें एक बाइंडिंग का भी ये काम करता है। तो अभी हम देखिए इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाते जाएंगे। धीरे धीरे इस तरह से इसका टेक्सचर है जो चेंज होना शुरू हो जाएगा और पहले से ये मिक्सचर देखिए काफ़ी थिक होना स्टार्ट हो गया। और जैसे जैसे हम इसको पकाते जाएंगे ना, धीरे धीरे ये पैन को छोड़ना स्टार्ट कर देगा और इस तरह से इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो अभी ये देखिए मिक्सचर जो इकट्ठा होना शुरू हो गया। अभी हम इसको एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे। आप चाहें तो इस टाइम पे ना इसमें ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो बिल्कुल बारीक कट करके वो भी डाल सकते हैं। तो अभी ये देखिए मिक्सचर पूरी तरह से इकट्ठा होना शुरू हो गया और इसको पकाते हुए हमें अभी पाँच से सात मिनट के करीब हुए हैं। अब हम इसको ओवर कुक नहीं करेंगे, अभी हमने इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेना है और इसको ना आपने इस तरह से फैलाकर थोड़ा ठंडा होने देना, क्योंकि मिक्सचर अभी काफ़ी गर्म है। तो पहले हम इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो अभी मैंने इसको ना पाँच से सात मिनट के लिए इसी तरह से जो पंखे के नीचे रख दिया था। और अभी ये देखिए पाँच से सात मिनट के करीब इसको हो चुके हैं, मिक्सचर जो है पहले से ठंडा हो चुका है। अब हम इसको ना थोड़ा सा हाथों से फिर इस तरह से मसल लेंगे, जिससे ना ये थोड़ा सा इसका टेक्सचर है जो थोड़ा सॉफ्ट सा हो जाएगा। अगर आप बिल्कुल दानेदार टेक्सचर इसका चाहते हैं तो फिर आपने इसको वैसे ही है जो इसके जो भी पेड़े वगैरह बनाने हैं वैसे ही बना लेने हैं। और अभी हम इसके देखिए पेड़े बनाकर देखेंगे। आप जिस भी शेप में चाहे बना सकते हैं। हम इस तरह से इसके देखिए इतने एक साइज़ के पेड़े बना रहे हैं। और ये देखिए देखकर ही आपको पता चल रहा होगा बहुत ही दानेदार इसका जो टेक्सचर आया है। और खाने में तो ये मिठाई बनती बहुत लाजवाब है। तो इसी तरह से हम बाकी सारे जो पेड़े हैं ना इसके वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको नारियल का फ्लेवर अच्छा लगता है ना, आप इसमें दो से तीन चम्मच वो भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी हमने देखिए इसी तरह से बाकी सारे जो पेड़े हैं वो भी बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इतने पेड़े इसमें से बनकर तैयार हुए हैं। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। तो मैंने इसकी गार्निशिंग करने के लिए थोड़ा सा ना येलो लेमन जो फूड कलर है वो लिया है, इसको हल्का सा पानी में मिक्स कर लिया। अब हम इस तरह से ना इनके ऊपर डॉट से लगा देंगे इस तरह से। तो इससे इनकी लुक भी बहुत प्यारी आ जाती है, खाने में तो बहुत टेस्टी बनते ही हैं। ऑप्शनल है बिल्कुल, आप जैसे भी चाहें ना इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगता है। और साथ में मैंने थोड़े थोड़े बारीक कटे हुए इसके ऊपर जो पिस्ता लगा दिए। आप चाहें तो बादाम को बीच में से कट करके ना वो भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। और साथ में हम इसके लगा रहे हैं एक एक केसर का धागा। तो ये लीजिए जी, बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार पेड़े हैं जो बनकर तैयार हैं। और अभी मैं आपको ना एक पेड़ा तोड़कर इसका टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। देखकर आपको पता चल जाएगा कितने ज़्यादा सॉफ्ट और दानेदार ये वाले पेड़े हैं जो बनकर तैयार हुए हैं। तो इस बार दिवाली पर आप भी ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।